जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। क्या अमेरिका और सऊदी के रिश्ते एक बार फिर से बिगड़ेंगे? ये बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Joe Biden ने इस समय जो बातें कही हैं Jamal खशोगी को लेकर, जिसके कि हत्या के पीछे सऊदी अरब का हाथ बताया जाता है, उसको लेकर एक बार फिर से बिडेन ने साफ तौर पर कह दिया है कि भैया इसके लिए तो सऊदी ही जिम्मेदार है। और इसीलिए अब एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा तेज़ हो चुकी है कि इंटरनेशनल लेवल पर इन दो देशों के रिश्तों में एक बार फिर से खटास आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि इस तरह की बातें इतने बड़े लेवल पर अगर कोई इतना बड़ा राजनेता कहता है तो उसका असर सीधे तौर पर सामने वाले की छवि के ऊपर जाता है। और अगर छवि की बात आती है तो फिर सऊदी अपनी छवि के लिए कितना ज़्यादा सजग है ये किसी को भी बताने की ज़रूरत नहीं है। अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden सऊदी अरब के दौरे पर हैं। यहाँ उन्होंने crown prince Mohammed bin Salman से मुलाकात करी। इस दौरान बाइडेन ने 2018 में हुई पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या का मामला उठाया। उनका मानना है खशोगी की हत्या के लिए क्राउन प्रिंस जमाल जिम्मेदार है। बाइडेन ने कहा कि मैंने बैठक में जमाल खशोगी की हत्या का मुद्दा उठाया। मैं इसके बारे में क्या सोचता हूँ इस पर चर्चा करना ज़रूरी था। मैंने crown prince Mohammed bin Salman से कहा कि खशोगी की हत्या के लिए आप जिम्मेदार हैं। इस पर क्राउन प्रिंस ने कहा कि मैं व्यक्तिगत रूप से पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या के लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। हम लोगों पर कार्रवाई कर रहे हैं जो इस हत्या के पीछे हैं। पिछले साल अमेरिका की एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि वॉशिंगटन पोस्ट के सऊदी पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या की योजना को Saudi crown prince Mohammed bin Salman ने मंजूरी दी थी। रिपोर्ट में यही बताया गया कि क्राउन प्रिंस खशोगी को सऊदी अरब के लिए एक वो लोग खतरा मानते थे क्योंकि वो उनके खिलाफ काफ़ी लिखा करते थे। ट्रंप जब सत्ता में थे तो उनके सऊदी प्रिंस से करीबी रिश्ते रहे और यही वजह है कि उस दौरान खशोगी की हत्या से जुड़ी अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट जारी नहीं की गई। बाइडेन राष्ट्रपति बने और मानवाधिकार पर उनका रुख हमेशा से सख्त रहा। इसके बाद रिपोर्ट जारी की गई। इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट में सीधे तौर पर खशोगी की हत्या के लिए प्रिंस सलमान का नाम लिया गया था। तुर्की में इस्तांबुल स्थित संयुक्त अरब अमीरात के वाणिज्यिक दूतावास में 2 अक्टूबर 2018 को वॉशिंगटन पोस्ट के पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या कर दी गई थी। इसमें वली अहद शहजाद मोहम्मद बिन सलमान की भूमिका को लेकर भी सवाल उठे थे। अगर प्रिंस सलमान को बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन खशोगी की हत्या के मामले में आरोपी करार देता है तो ये तय है कि middle east के सबसे ताकतवर और अमीर देश के रिश्ते अमेरिका से खराब हो जाएंगे। middle east में सऊदी अरब के बिना अमेरिका आगे नहीं बढ़ सकता। वहाँ उसके अनगिनत हित और मिलिट्री बेस भी हैं। तो इसी बारे में सबसे बड़ी बात यही हो जाती है कि अगर अमेरिका खुले तौर पर इस तरह के आरोप सऊदी प्रिंस के ऊपर लगा रहा है तो कहीं ना कहीं उसके पास ऐसे ठोस सबूत हैं कि वो लगा रहा है, और या फिर वो अपने रिश्तों को अब ताक पे रख रहा है। क्योंकि अगर हम world राजनीति की बात करें, पॉलिटिक्स की बात करें दुनिया भर की, तो सबसे बड़ी बात यही है कि कई सारे देश एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप सिर्फ इसीलिए नहीं लगाते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर वो आरोप लगाएंगे तो आगे चलकर वो आरोप कहीं ना कहीं पलटकर उन्हीं के पास आएंगे और उनको फिर world लेवल पर इसकी कहीं ना कहीं खामियाजे भुगतने पड़ेंगे। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।